औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Shahi haleem. इसके लिए एक किलो मटन के लिए आपको 50 ग्राम दलिया लेना है। एक घंटा पहले आपको भिगा के रख देना है। और दालों में आपको दो टेबलस्पून माश की दाल, चने की दाल, तुअर की दाल और मूंग की दाल अच्छे से धो के इसको भी भिगाने रख दीजिए आप साइड में। एक किलो मटन स्टोर किया हुआ हमने लिया है और अगर आप किस तरीके से स्टोर करना जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एक महीने के बाद भी इतना गोश्त आपको फ्रेश मिलेगा हमारे प्रोसीजर से आप स्टोर करेंगे तो। और अब आपको प्याज बारीक काट लेना है, हरी मिर्ची बारीक काट लेना है। इंग्रेडिएंट्स में चॉप्ड लहसुन, गार्लिक अरेंज कर लेना है, होल स्पाइसेस अरेंज कर लेना है आपको, तेज़ पत्ता, ज़ीरा, काली मिर्ची, इलायची, लौंग, दालचीनी। अब एक पैन में आपको 50 एम एल ऑयल गरम करना है और ये होल स्पाइसेस और चॉप्ड लहसुन आप तलना शुरू कीजिए गोल्डन ब्राउन होने तक। जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाते इंग्रेडिएंट्स, अब आप इसमें प्याज और हरी मिर्ची शामिल कीजिए और उसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कीजिए।
और अब चॉप्ड अदरक हमारी वो भी आप ऐड कर लीजिए जो रख लिए थे हम रेडी, और उसको भी अच्छे से फ्राई कीजिए।
अब शामिल कीजिए इसमें हल्दी, लाल मिर्ची और चिली फ्लेक्स और अच्छे से मिक्स कीजिए। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिए। गोश्त के छोटे छोटे पीसेस करके ऐड कीजिए और उसे लाल होने तक फ्राई कीजिए। अब दो टेबलस्पून Haleem Masala डालना है आपको और दो टेबलस्पून गरम मसाला ऐड करना है और उसको अच्छे से मिक्स करके फ्राई कीजिए। अब भिगी हुई चने की दाल ऐड कर दीजिए और उसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अच्छे से मिक्स होने के बाद में आधा लीटर पानी शामिल कीजिए और उसे प्रेशर कुकर में मीडियम आंच पे 10 विजिल्स तक प्रेशर कुक कीजिए। प्रेशर कुकर से निकालने के बाद गोश्त इस तरीके का आपका लगेगा। आप इसको अच्छे से मैश कर लीजिए।
इस तरीके का मैश करना है। जितना आप अच्छा मैश करेंगे हलीम उतनी टेस्टी बनेंगी। अब एक पैन में 50 एम एल ऑयल गरम कीजिए और उसमें ऑल पर्पज़ मसाला दो टेबलस्पून ऐड कीजिए और ये मैश किया हुआ गोश्त उसमें फ्राई करना शुरू कीजिए। अब इसमें दही शामिल कीजिए और मिक्स कीजिए अच्छे से। जो दलिया और दालें हम भिगा के रखे थे उसको प्रेशर कुक कीजिए और प्रेशर कुक करके गलने के बाद इस तरीके का मिक्सचर, इस तरीके का पेस्ट बन जाएगा, उसको आप इसमें शामिल करना है। और अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा तो उसको अच्छे से मैश करना है, बार बार उसको घोटना है। जितना अच्छा घोटेंगे हलीम उतनी स्मूथ और टेस्टी बनेंगी। तो कंटिन्यूअसली घोटते रहना है आपको। देखिए इस तरीके का आपको मैश करना है, घोटना है, पूरा अच्छे से मिक्स करना है। और इस तरीके का आपका जब तक इस तरीके का आपका मिक्सचर इस तरीके का हो जाएगा तब तक आप कंटिन्यूअसली घोटना है इसको। अब लास्टली ये हलीम आपकी बिल्कुल रेडी है। अब गार्निश इसको करना है धनिया पत्ता, नींबू, हरी कटी हुई हरी मिर्ची और तली हुई प्याज, फ्राइड अनियन, और इसको रेडी टू सर्व है। अगर आपको पसंद आए तो please don't forget share and subscribe it and thank you for watching this video.